मेरी बात का बाबा के लिए कोई महत तो नहीं है साई अरे महने भर से तबियत खराब है लेकिन लेकिन ना कोई औशदी लेंगे और ना कोई परहज करेंगे अरे तो कैसे ठीक होंगे ये और अगर कुछ पूछो तो अपनी तकलीफ भी नहीं बताते हैं अरे बड़ी मुश्किल से बड़ी जिद करके आपके पास लेकर आया हूँ इनको साई मैंने अपनी मात तो खोदी है लेकिन ये बाबा ही मेरे लिए सब कुछ है अगर इन्हें कुछ हो गया ना तो मैं अपने आपको माफ नहीं कर पाऊंगा बेटा मैं कुछ बोलूँ साई अगर मैं इसे कहूंगा कि मेरी तब्यट ठीक नहीं है तो ये अपना काम धाम छोड़के मेरे इलाज के लिए घर में बैठ जाएगा और मैं ये नहीं चाहता कि मेरे लिए ये अपना नुकसान करे इसे इसे समझाईए मैं तो अपनी जिन्दगी जी चुका पर इसने अभी शुरुआत भी नहीं की कब तक मेरी चिंता करता रहेगा इसलिए मैं अपनी भीमारी के बारे में ऐसे कुछ भी नहीं बताता और एक बात साई इसे कहिए कि एक अच्छी सी लड़की देखके ये अपनी शादी करें मुझे अपना घर बहुत सुना सुना लगता है और साई घर तो औरतों से ही बनता है है ना सुना ना अपने साई सुना ना सारी बात कह दी लेकिन अपनी बीमारी की बात वो टाल गए अब साई के पास आये हैं तो कोई बात उनसे चुपती नहीं है पर मेरा फर्ज तो बनता है ना कि तुम्हारी शिकायद करूं अब साई के समझाने से शाहिद तुम थोड़ा समझ जाओं कि पुम्हारी शर्भी स्कंता है ... पाटिल जी, सुना है, मेरे लिए आया आदेश को आपने ले लिया जी हाँ, शास्तिरी जी नहीं हमें कहाँ चावडी में बुलाया था और उन्होंने ये फर्मान मुझे दिया उन्होंने कहा था कि गाउ के मुख्या को ये दिया जाएगा अच्छा और आप गाउ में थे नहीं, इसलिए उन्होंने ये मुझे दिया ये रहा फर्मान हम सबने निरने लिया है के महाराणी को पैठनी सारी देंगे कौन सी सारी? पैठनी सारी आप लोग हस क्यों रहे हैं? मैंने हसने वाली तो कोई बात नहीं की भर्योहो उबहास कर भी नहीं सकते आप पातिल जी क्योंकि उसके लिए बुद्धी की अवश्यक्ता होती है और यदि वो आप लोगों के पास होती तो ऐसा उपहार देने का निरने आप लोग नहीं लेते महारानी है वो अंग्रेजों की महारानी आधी दुनिया पर उसकी हूकुमत चलती है क्या वो तुमारी पैठनी पहन के लंडन गुमेगी सारे वारे कुछ ने पहन थी वो उसे ऐसा उपहार देना चाहिए जिसे वो पहन सके ऐसा हम उने क्या दे सकते तो वो पहन सके मोकुट सुवारन मोकुट सरकार वो तो बहुत महंगा होगा क्या हम कुछ और नहीं दे सकते कुछ और कई ऐसा तो नहीं है कि आप लोगों को लग रहा है कि मैं सुछाओ दे रहा हूं सुछाओ नहीं यह मेरा आदेश है संभावता आप लोगों की स्मरन शक्ति क्षिन हो गई है मैं शिर्दी का राजा हूं राजा मेरे आदेश की पूर्ती करना आप लोगों का धर्म है यहां से ऐसा उपहार जाना चाहिए जिससे मेरी चावी बने और मेरी चावी बिगणने का में किसी को अधिकार नहीं दे सकता अर्सनिये चोटा मोटा मुकुट नहीं तीन सो तोले का मुकुट में भैट में तूंगा रानी विक्टोरिया को तीन सो तोला इसके लिए शिरडी का हर नागरिक बराबर मात्रा में अपना योगदान देगा तो गणना के हिसाब से हर घर से तीन तोला सोना चाहिए होगा मुझे तीन तोला सोना? यह तो हम सब के लिए बहुत जादा है कोई कैसे दे पाएगा इतना सोना? हरी ओम, हरी ओम मैं समझ सकता हूँ कि इतना सोना, इतना सोना हर घर में नहीं हो सकता और आप तो सब जानते हैं कि जहां शिरीडी की बात होती है वहां मैं आप रोगों के साथ हूँ हरी ओम, इसलिए जो घर सोना नहीं दे पाएगा उसके हिस्से का सोना मैं दूंगा अब तो ठीक है ना? आपको अपनी कानों पर विश्वास नहीं हो रहा है ना? है ना? लेकिन आपने जो सुना वो सत्य है आप में से जो भी सोना नहीं दे पाएगा उसके हिस्से का सोना मैं दूंगा किन्तु रिन के रूप में और रिनी को पाच प्रतिशत के दर से प्याज का भुक्तान करना होगा मुझे अरियोम भाईजान जो भी जमा पुझी थी असलम की शादी में सब खर्चों गए अब तीन तोला सोना हम कहां से लाएंगे सलीम मुझे तो इस बात की फिक्र हो रही है कि अक ही हमारे घर को अगर दो घरों में गिन लिया गया तो कुलकरनी सरकार को हमें तीन तीन तोला सोना यानी छे तोला सोना देना पड़ेगा जिसको देना है वो दे पर मैं एक पैसा नहीं दूँगा अब मेरे पास है ही नहीं तो कहां से दूँगा तुम नहीं दोगे तो कुलकरनी सरकार दे देंगे अपनी तरफ से पर बन जाना उनके कर्जदा कुलकरनी सरकार की कि इतनी बात भी भूल गए क्या और पंधरी कुलकर्णी सरकार की चाल तुमसे अधिक और कौन समझ सकता है उनके यहाँ एक बार कर्द का खाता खुल गया फिर वो कभी बन नहीं होता सही कह रहें आप कहिने सुनने का वक्त गया हसकर या रोकर इंतिजाम तो करना पड़ेगा सरकार से जगड़ा मोल लेना हमर ले नुक्सान दायक होगा चाहे वो कुलकर्णी सरकार हो या फिर अंग्रेश सरकार इससे आप देख रहे हैं साही यह मेरी पतनी की आखरी निशानी है वो इसे हमेशा अपने पास रखती थी ताकि अपनी बहू को दे सके पर उसकी इच्छा अधूरी रह गई अपने अंतिम समय में मुझे इसका दायत्म सोपकर चली गई ताकि मैं उसकी बहू को दे दूँ तब से मैं इसे हमेशा अपने पास रखता हूँ पर ये है के शादी का नाम ही नहीं लेता कहता है घर में बहु आएगी तो मैं आपकी सेवा नहीं कर पाऊंगा पर ये समझता नहीं है मेरी उमर हो चुकी है कब भगवान का बुलावा आ जाए पर मैं ये चाहता हूँ कि मेरी पत्नी जो अधूरा काम छोड़कर चली गई है मैं उसे पूरा करके शान्ती से उसके पास चला जाओ कम से कम मरने के बाद ये अफसोस तो नहीं रहेगा कि मेरा बेटा अकेला है इतना तो सुकुन रहेगा कि उसकी देखवाल करने वाला कोई तो है घर में प्रेम में हम एक दूसरे की देखवाल करते हैं चिंता करते हैं एक दूसरे की एक दूसरे की भलाई चाहते हैं पर प्रेम में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना उनका ध्यान रखना ये भी ज़रूरी है हमें एक दूसरे का पूरक होना चाहिए श्यामराओ जी मैं आपकी जिन्ता समझता हूँ पर आप आदित्य को मानसिक रूप से शादी के लिए तयार होने दीजिए और इसके लिए आपको भी उसका सहयोग करना होगा अपना ध्यान रखिए ताकि आदित्य को ये विश्वास हो सके या पौर्ण रूप से स्वस्थ है आप पर अधिक ध्यान देने की जरूरत नहीं है तभी वो दिमागी रूप से स्वतंत्र हो पाएगा किसी नहीं रिष्टे की जिम्मेदारी को निभाने के लिए सुना बाबा और आदित्य तुम तुम भी ज़्यादा समय मत लगाओ खुद को तयार करो मानसिक रूप से मन बनाओ सुना बेटा हम लोगों के घर जला दिये फिर भी यम नहीं भागे और तुम्हारे गर का जूला तो तुम भागड़े तो तुम भागड़े देर्पोग कहीं के देर्पोग देर्पोग एक बार रानी के मुकुट के लिए सोने के संगर का का ये पुरा हो जाए मैं तब दिखाऊंगा इन लोगों को इनकी आवकाद, इनका स्थान बहुत जरूरी हो गया था सरकार सरकार, सबका दिमाग साथ हुए आसमान पर पहुच गया है हाँ हरी ओम हरी ओम केशव तुम अब भी आसु बहार रहे हो उन मुर्ख लड़कों के लिए इसलिए कह रहा हो लंडन जाओ वहाँ ऐसे लोग नहीं मिलेंगे जो अपने ही मित्रों का उपहास उडाते हैं हरी ओम हरी ओम पापे पूत पराब्त खोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा है तो मेरा ही बेटा यह तक तक दुखी रहेगा जब तक उन लड़कों को यह उनके घुटनों पर देख नहीं लेता केश है हो रो मत बेटा रो मत मैं तुम्हें ऐसी वस्तु लाके दूंगा जिसे देख कर जो तुम्हारा मजा अकुडा रहे है ना वो तुमसे मित्रता करने के लिए गिड़ गिड़ाएंगे सच हाँ तुम्हारे चारों और घुमेंगे वो हाँ लट्टू हो जाएंगे और तक तुम भी सीख जाओगे कि लोगों को मुक्ठी में कैसे रखा जाता है हर्योम हसो यह हुई ना बात हर्योम यह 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 ही यह है ये लीजिए इसे तीन दिनों तक पानी के साथ लीजिएगा मैं वादा करता हूँ, अपना खयाल रखूँगा मैं आप से वादा करता हूँ, अगर आप अच्छे से अपना खयाल रखेंगे न तो मैं इस वर्ष अपनी शादी के वारे में जरूर सोचूँगा देखा साई वीमार होना भी कभी-कभी फाइदे मन्द होता है राम जी भला करें जाय होना जाय करें शीव, बात कर नहीं थी तुमसे जब से आया हूं तब से मौका ही नहीं मिल पा रहा है बंता जी हम तो यही समझते थे कि दुनिया के सबसे बड़े फोकर चंद और बेकार आदमी हम दोनों ही है लेकिन ये खिताब अब किसी और ने ले लिया है हमसे इस विश्वनात को देखकर अब मेरा भी दिल कर रहा है कि मैं भी शादी करें लूँ और घर जमाई बन जाओं फिर मेरे भी आश मौज अगर तुम्हारा मन हो तो बाहर गूमने चले हम लोग जहां इस मौसम में आपका दिमाग तो ठीकानी पर है ना ठीक है जब तुम्हारा मन होगा तब चलेंगे शाम को मैंने सुना यहां बजार में बहुत चटपटा फरसान मिलता है और अगर केशव को भी खाना पसंद है तो उसे भी साथ में ले चलते है अब क्या गलत क्या दिया मैंने सवाल सही गलत का नहीं है आपकी समझ का है आप मुझे पूछते क्यों है क्यों पूछते आप मुझे वहां गाव में ऐसे ही करते थे चलो सब को लेकर चलते हैं यहां भी सब को लेकर देगे सब को हाँ चियू आप क्यों नराज हो गई चियू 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 कि बिक्षा दो माई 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 भिक्षा दे माई माई भिक्षा दे माई कोई वाद ने अलाह मालेक मेरे बार मैं कुछ भी गाता ुपूलता हो और तुभा सबजे, कैसे छुप रहू हूँ? जो मैं काया है, सब्सक्राइब गरजमाई हो तो गरजमाई हो गरजमाई कहूंगा एक ओधे किया गरगा हूँ? आजरो अजिता गरगा डूरको मैं बहुत पारूँ को, बतारो मैं कैसे गरगे तू? अजरुब तब तू? अः एक रा याद ता कर रहत अपंध जा कार जो लोग नि państ害 अड़ा जा well इसाज है कि मेरी शूरुआट कीना नहीं इन लोगोंका नहीं के इन लोगों कई मेरा थैर्षमाइश् माया थाह कर जड़ा गया ये लोग हाँ, मैं घर्जा माई हूँ, सवस्राल में रहता हूँ, लिकिन में उनके तुकड़ों पर नहीं बलता हूँ, क्या जानते हैं तुम सब लोग, मैं खुदार हूँ, भुद की नोगरी करता हूँ तो हुआ पत्नी के मादा ख्याल लग्ता हूं। मेरी पत्नी को मैं के जाना पड़द है मेरी सासुमा लाचार हैं पूरी हैं कि कुछ समान नी सकती है हिक मेरी सासुर पूरी तरह सुस्तिने वह तो मैं अभी यहाँ चलाया जिससे हमारी ग्रस्ती पर असार ना पड़ सके इश्वर की क्रिपाद से मेरे माता पिता स्वस्त है तंदरुस्त है वो अपना ख्याल रख सकते हैं लेकिन एक पत्नी के माता पिता के मामले में ऐसा नहीं है उन्हें 24 घंडे एक आदमी चाहिए जो उनका ख्याल रख सके क्यों हसते हैं मुझ पर क्या पत्नी के घर पे रहना पाप है गुनाह है बताये साइंग कर सकते हैं